राम राम दोस्तों, ये दार यानवी है, पोड़कास्ट का 175 एपिसोड है, और आज पोड़कास्ट पे दावत दिये है, हर्याने के जाने माने पत्रकार दर्मेंदर कावारी जीने, तो कवारी साथ पहले तो राम राम आपको, राम राम निशानत भाई, बहुत शुक्रिया आपका इतने शर्दी में याद किया आपने, थैंक यू आपका आने के लिए, और कवारी साथ दूसरी बार हमने पाड़कास्ट पहले हैं, पहले साल पर पहले एक पर दुबार आज जायमत दीदीन को, सेट छाजुराम पर हमने बात की थी, काफी विस्त्रित चच्चा हु चुकी है, तो हम चाहते हैं कि थोड़ा सा उस गर्मी का आकलन जो है, कुछ लोग गंगा में गोते लगा रहे हैं, कुछ सर्यू में डुकी लगा रहे हैं, इस सर्दियों के टाइम पर, तो सर से जाने के बहुत कुछ एक्तम ऐसा लग रहा है, दो तीन महीने से, कि जैसे ग रूद काटन हुआ है, बी आर में कुछ चल रहा है, तो और सर जो है, इस पर लगातार निकाहर रखे हुए हैं, तो आज सर से कोशिश करेंगे जानने की, कि हर्याने की राजनिती में, जो उठा परटक चल रही है, उसका क्या नतीज़ा होगा, तो सर हम स्टार्ट कर लेते क्या रूटल है, बीजेपी, तो उसकी दस साल की इंकंवेंसी है, एंटी इंकंवेंसी मैं तो नहीं कोँगा, हैं दस साल से सत्ता में है, दसमा साल चलो हो गया, तो उनकी परफॉर्मेंस के पहले तो किस तरह आखते हैं इन दस साल का सफ़र? देखिए निशांद भाई हर्याना में 10 साल से बीजेपी की सरकार है और मारणीय मुख्यमंत्री जी जो मनहुरलाल जी है उन्होंने कभी सपना भी नहीं देखा था कि मैं मुख्यमंत्री बन जाओंगा लेकिन जो किसमत में लिखे रखा हो न तो उसका कोई लाज नहीं है और दस साल से हर्याना प्रदेश जो बहुती निराला प्रदेश है उसके मुख्यमंत्री बन गए और इस दोरान बहुत सारी कॉंट्रोवर्सी खड़ी हुई है कुछ काम उन्होंने अच्छे दिखिये हैं और माड़ों की तो गिंती नहीं है इतने कि लेकिन बीजेपी की ये मनोरलाल जी और जो 2019 का चुनाव था कोई ज्यादा फरक नहीं था एक तरीके से लोगों ने तो पूरा जोर लगा दिया था मनोरलाल जी को घर बठाने में लेकिन जो वोट जब बठते हैं दस सीटे दुशन चुटाला ले गया 30 सीटे कॉंग्रेस की आ गई कुछ निर्द इसको शूट भी कर रहा है जब मेरी कोई चीज मुझे सब लिए देती है तो मैं उसको करूंगा सिद्धिवाद है तो बीजीप को अगर कास्ट पॉलिटिक सूट कर रही है तो उसको आवा देंगे चाहे कुछ हो जाए उसमें उनकी कोई गलती मैं मानता भी नहीं तो फिर अगर आप उसके रोड़ पे चले जाओगे तो आपको पता लग जाएगा अर्याना की जो असली सूरत है वो क्या है तीन-तिन फुट के गड़े हैं और यह मैं चुकि अर्याना के लगबग एरिया में गुमता हूं बहुत बुरा हाल इन लोगोंने मचाय रहे हैं यह कैते ह कि करपसन हमारी सरकार में कम हुआ है खत्म होने की बात नहीं करते हुआ है किसी से पूचला अफ्टेकिदार से काम के रेट बढ़ गए हैं जब वो दस परशेंट में जो उनका काम चला करता था अखल की डिपार्टमेंट में तो आद आद आपे सिच्वेशन आ रही है ऐस सब्सक्राइब दस सीटों के साथ मुख्यमंत्री है उन चुगठवंदन की कीमत है वह हर कोई वसूलता है वह सुल रहे हैं मुख्यमंत्री मनोरलाल जी है उनके साथ जितने कैबिनेट में मिनेश्टर है आप एक्विज कराओ लोगों में दस में से नौ आदमियों को दो से तो बहरी बरकम जंबो मंत्राले है तो पैसा फूपते हैं वो हर चीज पर और रियाना में एक हावत है कि मुझाब में कि जिसके जब में दाने उसके कम लेवीशाने है के बिजेपि वाड़ों के पास आज के दिन सब कुछ है जिए सफलता के लिए जो जो चीज dzień रिया उसमत था कुरी मेडिया उनके इसाथ किमनिवा उनके साथ सब कुछ उनके साथ है और खास बात है कि कास्ट बेश्ट पोलिस्टिक्स उनको सूट करती है तो बीजेपी में सबसे एह लोग पिर ये मुख्यमंतरी होते हुए भी मानने मनोर लाल जी दोड से बाहर हो गए ऐसा मैंने के वह बड़े गरव के साथ कहते हैं कि पर्चीखर्चीख मैंने बंद कर दी उनीकी सरकार के एक सीएस नागर साथ पकड़े जाते हैं लेकिन मनोर लाल जी के इस वाद से कोई फरक ने को आज भी परचीखर्चीख अभी उनिश्टी का उधान बता रहा हूं है गुडगाउं उनिश्टी का गुडगाउं उनिश्टी में इन्होंने कम्निकेशन ओफि उनिश्टी का जो जिनको वो नोकरी दिडेनी थी उनको उसका पावन बंसल जी ने एक्स पूज भी किया उसको उसका किसी ने फोटो किस ली आंसर सीट का उसके मातर 23 कुस्टें ठीक थे तो में से और जब रजल्टाय तो बंदा पास था वाइरल कर दी वाईरल करने के बा अदमी था उसमें और सेकिंड नंबर वाड़े में नंबरों का इतना फर्क था कि अगर उस इंट्रुव में उसके जीरो भी लगाएं मेरिट वाड़े की तो भी उसका सेलेक्सिंग करना पड़ता है तो युनिश्टी ने क्या किया उसको नन फांड सुटेबल एनकर से कैटे दिखेते लोग हैं यह कभी नहीं कहेंगे कभी सुश्चार नहीं करेंगे लेकिन सचाहिए है कि नो इंपक्ट इस सरकार का लेकिन इसके बावजुद सत्ता से बाहरो जाएंगे इस बात की में गार्ण से निक क्यों कि कास्ट बेस्ट पॉलिटिक्स और अब धर्म तो इसका मतलब अरियाना के छेजर चाहिए श्री राम केन यह लोग ते राम उमारे जीवन का अभिन्य हिस्सा है अंगे अमारी सुस्कृति का है लेकिन जैसरी राम मारे मतलब कल्चर में इस पर मारे मुझे इस वाड़े मुझे पर देश में पूरे देश में बीजिप आज के दिन अथी है वकिचिटी है यह आगे अचा सर इस पर जो दो कारेका दूसरे कारेकाल और पहले कारेकाल में कोई अंतर है जे जेपी के सरकार में सम्मेलत होने के बाद 2019 में फिर इस किसान अंदोलन हुआ उसके बाद उननिस से चोबिस का जो कारेकाल है और चोदा से उननिस का उन दोनों में भी कोई अंतर है यह जो यह स्थितिया बता रहे हो यह लगातार सर्चोदा से चली है ऐसी काफी अंतर है दोजार चोदा से दोजा उननिस की सरकार में मुख्यमंत्री मनोहलाल जी नहीं नहीं थे और नहीं नहीं वह ना चमचम करके चलाएगा उनके कैबिनेट के अधिक्सांस मनिष्टर पहली बार बढ़ने थे अगर आप रामविलास जर्मा जी को छोड़ दे तो गुल्मों सारे लोग पहली बार बने तो मन में एक उमंग थी करना है कुछ प्रदेश के लिए ना दूसरा जब मनोहलाल जी के इंकम जोर पड़ते सब्सक्राइब करें तो कैप्टन अभी मन्नु खीच लेते गार्डन है धन्खरजी खीच लेते थे अनिल भीच खीच लेते थे सरकार के सारे पिलर मजबूत थे उड़ा साब दस साल राज करके गए थे वो जोर साब एक आदमी दस साल राज करता है ना बड़ा चांती से सब्सक्राइब करते हैं तो करते हैं तो उसमें दूसरा गठमंदन नहीं था कोई मलों कमिशन का थेल नहीं था तो होगा थोड़ा बहुत होगा लेकिन अच्छी सरकार थी वो ठीक काम किये उन्होंने ट्रांज्वर पॉलशी लेकाई और रियाना में लुड़ करें अपनी कीमत है ऐसे कि फिर जो मंतरी हैं वो इसे हैं जिनना अलके से बार कोई जानता ही नहीं आप सिक्षा मंतरी जी को अगर सुन लोगे आपको आपको एरान में होगी यार या दमी सिक्षा मंतरी है रहा है खेल मंत्रियों का एक पोज के साथ कमाल है तो आरोपों की जड़ी ऐसी लगी चार चीट में आ रहे ना मुसका मतलब चार चीट वह उस लड़की ने बड़ी मैं तो कहता हूँ फाइटर लेडी है लड़ाई लेडी बड़ी इस पिल्कुल इस ऐसे मंत्री सरकार में मैं हरान ह कि अर्याना चल कैसे रहा है तो फिर अपने घटर साप के ब्यान देख लो आप ट्रांसफर पॉल्सी ठीक थी पिछली सरकार में पर चीकर अब इस सरकार में अलोग और माजी है चैर्मन साइध अर्याना पहला स्टेट होगा जिसमें अर्याना पुब्लिक सर्विस कमेशन जो अर्याना की युवाओं को नोक्री देने के लिए पनाया गया उसमें बार का आदमी चैर्मन है और पूरे अर्याना में इन बीजेपी वाड़ा भायों से भी पूच्छू में तुमने बीजेपी में आरेसस में पूरी योग अदमी अर्याना का वाई ने मिला जिसमें चैर्मन मुना दो हवालो कर्मा जी क्या करते हैं यह जब कभी सरकार जाएगी और स्वेत पत्राइंगे तब पता चलेगा बार के आदमियों की बड़े पैमाने पर इन बच्छी इस प्यारों भी लगत करती है इनोंने बाहर के लोगों की है गुरूप A में गुरूप B में अर्याना के लोगों को तो यह लगाते हैं कल लगा चपडा सी यह चीचे बार वानों को देते हैं अच्छी अच्छी नोगरियां जब अभी यह जाएंगे तब पता चलेगा एक तो पहले नए थे यह लगन थी त्यार तरह की जर्नेशन होती है पुलिटिसियन की तिंग ए भी फर्स जर्नेशन के पोलिटिसियन पहले बार चुना जाता है उसको मन में बड़ी उमंग रहती है सपने रहते हैं आपके मन में मेरे में में भी हों यूंगे जब यार्मों को sports करता है कि लोग मुझे चुने हिथिसाफ में मेरा नाम याद रखा जाए 10 Stallion जाता है तो बाब रहा हो तो वो उसको प्वड़ा सची जी समझ में आती है वह देश ऐसे चलता है यह कोई ज्यादा है टेंजन ठाण की जुड़त है नहीं पर उते थर्ड जने सन्वाड़े ने का जो दुशन चोटाला जैसे मतलब जिनका दादा भी रहा हो बाबू भी रहा हो बहुत यह बहुत खत्रनाख लोग होते हैं यह आप चाहिए और में पड़ रहे हो इसमें डिपिंदर वाट ये चाहिए अअग्स पड़ में पड़ रहे हों इनको कमाना है माड़ है सारी लड़ाई संसादनों की है आम आदमी की लड़ाई है रोटी की और इन की लड़ाई है पैशन की कि जब से दुशंद ने पालिटी बनाई नहीं तो बिना सरकार में साथ जा लिए वो पालिटी सस्टेन कैसे करेगा कारे करता हूं कुछे टेंडर देलवाने कुछ तांग देलवाना तो वो तो जस्टिफिकेशन अपनी यह देंगे ना कि भाई आम मैं तो पता नियागे क्य क्या होगा मुश्किल से तो सब्सक्राइब करके और जो थे मोटी मोटी मिनिस्ट्री जो अपने थे डिपार्टमेंट रख लिए अपने पास खट्र साब की मजबूरी थी सरकार बनाने की नहीं है तो वो बिचारे फिर में कारे करता हूं कि उसके बिना तो फिर सश्टेनि यह चिक चड़ और कलीली देखी मैंसकला के लगेड़ी यह उसी तरीके को थे हैं तरीकरता हूं जे सरकार नहीं आती कहने की बात है चोदरी देविलाल जी हवा बनते थे तो वो टाइम था को टाइम गड़ी थी एक बड़े वर्ग ने यह फैसला कर लिया था बीजेपी को बार करना है और उनके सामने दो मजबूत आदमी थे एक था कॉंग्रेस पार्टी और दूसरी थी नहीं नहीं जन्ना एक जन्ता पार्टी तो शन्चोटाला पड़े लिखा आदमी था उसने बड़े बारी स्पैमाने पाइटी सेल कड़ी करी और लोगों के विश्वास दि अगर एक पार्टी को वोट दिया था तो उड़ा सीम बने चुका होता है तो वो टाइम गड़ी होती है लोगों की बदनसीब भी कह लो इस आप इसको या कुसकी सिमित्थी कर लोगे इस तरह वोट दे दिया उन्होंने पर यह कार्य करता कुछ नहीं है हर नेता जग चुन जब यह लोग चुनावारते हैं कि सबसे पहले लात मारने वाड़ा वही आदमी होता है जो जिन माड़ कमाया और जो नया पाउर में आता उसका चिपर जाते हैं यह सीधा-सीधा फार्मूला मैंने बहुत नेता अगर बुरे है ना तो यह कार्य करता और भी जादा बुरे है तो यह सोचना हम आदमी का करते हैं यह उसके घरा नेता को ले जाएंगे वह विचारा मावे की बरफी साल में एक बार अपने बच्चों के लिए कभी नहीं लाता होगा लेकिन जब नेता गराता है इनकी इजद के लिए आदमी लेका आता है माला डलवा देते हैं तो श को वह जो नहींता अपने कार्या करता जितने कम से कम रखेगा उसकी सब्वस्टा की गुंजाईस उतनी ज्यादा है अनी लिवीज पांच बार जीत लिए पांच बार जीत लिया आपके चीज को न मिलेगी आगला खुद ही जाओ आपने वोट्स मंगड यह जितने कार्या क सब्सक्राइब कर दो दूसरी तरफ अपने आल बताया कि जो सब्ता चल रही है सरकार चल रही है उसका गुट बाजी और जो है पुरे आल तो दूसरे खाने की तरफ भी है जो दूसरा मजबूत खाना है कॉंग्रेस का वहां भी तो दड़े एसर के गुरुप और एक जो लगा लो उनको पॉलिटेशन तो वहां भी कोई अच्छे आला तो नहीं लग रहे कॉंग्रेस 19 में चांस था एजेजेपी वाड़ा सीन नहीं बढ़ता तो कि वो सरकार बढ़ा लिते किसी तरह जोड़ तोड़के अब की बार क्या चांस लग रहे है क्योंकि जोड़ तो तो एक जो दूसरी तरफ जो ग्रूप है उसके भी आलत और उसकी जो ट्रैक रिकॉड रहा है तो उनकी कवायत को किस तरह दिखोगी आप देखो यह जो 24 का चुनाओ है यह कई माइनों में बहुत अतियासिक चुनाओ रियाना के लिए उड़ा साब के जीवन का आखरी चुनाओ मन के चलो जो भी कांग्रेस में बच रहे हैं अलागी कांग्रेस में बच रहे हैं अलागी कांग्रेस सबसे बड़ा संक्ट हुए ना अगर मान लो बीजेपी चार सो से ज़्यादा सीटे जीतती हैं तो आगे जो लोक्स बच बच चुनाओ पाके बाद फिर विदान से अचनों उन में क्या रहेगा अभी बहुत कुछ देखना है हम बोड़ाई गजब की पीड़ी हैं हमने चुदर इबंसिलाल को भी देख लिया हमने तीड़ा साब को भी देख लिया और हम अगली पीड़ी भी देख लेंगे मतलब ठीक लोग हैं राजनिति की कई चीजें देख लिली जो असी उसी कास पास जन्में लोग है न उन्होंने वनातेम भी देख लिया नहीं देख लिया हम एभी देख लिए लुग को इस और बेशारे लोगारे लगास लिए वही पोलेटेगल मेत्र पांटर पांटन चोदुरी को इतने साल इसके मन में पुल्डेट में एक में एक में एक में एक में एक में एक हुआ जी सर कंटीनू करिया अग्राजनितिक में तो कांग साय रखना बुरी बात नहीं है सबको रखनी चाहिए लेकिन रियाना में विदान सवा चुनाओ लोक सवा चुनाओं के बाद होंगे जहां तक उम्मीद है और यह लोक सवा चुनाओ अर्ति जंता पार्टी सिर्राम जी के कंदोपिस्वारों के लड़ रही है तो उन सीटों का क्या रहेगा उसके बाद क्या यह जो SRK गुरूप है जरूरी यह सारे SRK मेरे क्या बता इन में से कोई BJP में आजाए तो यह भी देखेंगे ना लोक सवा के बाद मारा क्या रहा तो क्या बता इन में से तूटके कोई BJP में आ चाहिए क्या बता बुपेंदर उड़ा इभी जीपी में चला जाए यह जो निति इश्कुमार वाली क्योंकि यह सारे एक दो साल पहले जो गुरूप ऑफ 23 बना था कॉंग्रेस में परिवार के तो उड़ा साब उसके मैं जीसने राजनिती में रहना है वह देखेगा अपना फ्यूचर अपने बालकां का फ्यूचर मैं मेरी खास मतलब अच्छी बात मुझे यह लगती है कि मैं राजनितिक का रिपोर्टर उने के चाट्र होने के नाते मेरे इनके साथ होने को इन मेरे लिए जिसा खटर है उसा हम दढ़ा है उसी छोग जो इनके साथ जुड़े हुए हैं उनको तकलीप हो सकती है मुझे क्या तकलीप होगी कोई कड़े जाओ मेरे के दिक्कत है मैं तो इतियासी करता हूँ बस अक्षी हूँ आपकी तरह है आप तो लिख देंगे अपने जो चीज़े लिखेंगे तो अभी अवसरवाद की जो एक बार कासी रा राजनिती पूरे देश में चलेगी क्योंकि सब को पता है कि कॉंग्रेस के पास दम नहीं रहा विचारी के पास और कोई बड़ी ताकत पूरे देश में है अभी आप अगर कोई साथी हों अगर राजनिती को बहुत दुनिया की देखते हों तो अभी देखो आप ट्रम का उबहार का समय दुबारा से दुबारा सेकेंड टाइम इस्राइल में नेता हूँ फिर से आया अब दुनियों के जितने भी देख लें ऐसे राजा वहां पे हैं जो बार बार आ रहे हैं एक बार कपजा कर लिया तो फिर बिठ रहते हैं अगर आप थोड़ा सा अपने पार्टी तो घतम कर रखी दूसरा केंडेट भी उनका तीसरा भी उनका चुत्ता भी उनका और खास बात यह पुलिस लोगों के घरा रही है कि चाल बोट दे तो और खास उसमें भारत सरकार ने उब्जरवर बेज आपना कि चुनावी परिकरिया कितनी निस्पक्स है जान बारत की राजनिती में तो यह एक लठोर लागना रहे दो दर्चों भी समय कुछ नहीं है मैं निरासावादी नहीं हूं लेकिन सचाई को देखना समय के पार जाके देखना एक पत्रगार का दाईत्र बनता है यह जो लोगा सिर्राम सिर्राम की नारे लगा रहे न एक दिन भूपतेंगे भी एस चीज़ को क्योंकि उस देश का बहुष से क्या होगा जहां आपको इस्ट्यूशन नहीं चाहिए है वहां आपको धर्मिक स्थल चाहिए है हम उक्सपोर्ड जाते हैं खबरें चपती है अगवारों में प्लाने का बच्चा उक्सपोर्ड में पड़ रहे हैं क्या इतने साल बाद आजादी के दस साल तो मोदी जी को भी होगे हुआ है क्या एक मतलब डंका इस्ट्यूट नभाठ में नी बना सकते ही हिए ऐचिए ट्रचियाक नीक कड़े कर सकते हम क्या परियाप संख्या में दोक्टर में नहींड सकते हुआ ये सब्सक्राण का में आया ने और जो सारा माहौल क्रियेट हो गया है 22 जनवरी के बाद तो आपको कितनी शमता लगती है कॉंग्रेस पार्टी में यह जो तूफान है इसको रोक पाड़ेगी अर्यार ना कि दूश की जिर नहीं है नहीं है किसी में भी नहीं है देखो विचार को विचारी मारेगा और कॉं कॉंग्रेस के पास कोई विचारी नहीं है कि कॉंग्रेस आम भारत के लोगों का प्रतिनितों करती है आम भारत के लोगों का प्रतिनितों का मतलब है जो मोका परस्त है जो आवसरवादी है जिनकी कोई सोच नहीं है जो जो बिना पेंदी के लोटे हैं और यह सारे लोटे कट्र का विरोध करने वाड़ा कोई भी आदमिया रियाना में गुरूप डी की नौकरी पर कट्र की जैकारे बोल सकता है शर्वादी है हमारे खून में जैने टिकली मतलब हम अवसरवादी लोग है या विचारदारा कोई सवाल ही नहीं आप पूछ लो किसी से भाई तो कट्र के साथ क्यों या उद्डा के साथ क्यों है उस पस कोई लोजिक नहीं इस बात का वह इसलिए साथ है उसको लगता है कि म तो पचास साल कांगरेश ने राज कर लिया अब आपको याद हो अमिच्छा ने बोला था बहुत समय पहले कि मैं पचास साल के लिए मारे हैं जूट नहीं कह रहा है यह बात दूसरा सवाल कौन उठाए इन से आज आप और मैं बात कर रहे हैं फ्रीडंग ली क्या अब दाने वाले समय में अंभीना कर पाई है बात वहीं आज देश के जो अच्छे पत्रकार थे वह विचार कहां अंदर दर इठोक रहा रहे हैं कहां है वो आज सारे यह यह तो यूट्यूब चैनल खो लोबट रहनों संस्तागत पत्रकारिता जो थी व सब्सक्राइब कर देता है दिखाएगा ही नहीं है और नया विचार लोगों को लुबाता है अभी तो बीजेपी का समय है बीजेपी वाड़े मजेलें राज के और मुझे लगता है इनके सामने कोई चुनुकती है बीजेपी गिरें प्लीन पस्ताइखी होगोगें तो क्या होगा उसमें उसके सामने आएगा लोगों को लुब आएगा तो जो नया विचार इंके सामने खड़ा हो जाएगा तब भी जेपी आरेगी बाकि राउल कोई फरक नहीं पड़ता है दस साल होगी ना उसकी मा को जेल में ठोका ना राउल को ठोक पाए ना पिरिंका को ठोक पाए और तो जो सबसे बरश्ट ता जिसके उपर टैग है और व अच्छा सर यह इस पर कॉन स्परेसी थोरी यह कर जाती है कि इनकी साथ जाट है अंदर खानने इनकी खट्र साब और उड़ा साब की तो मतलब उड़ा साब की काम होते हैं वो जो है कि नकली वैमनेस से है स्टेज का पब्लिक कंजम्शन के लिए बीस साल की पोलिटिकल अन को यह दिखाने बल्को यह जेजेपी हैं सारे एक जैसे हैं जाते हैं और जब यह जाते हैं और जब यह दूसरे के लोग जो यह सोचते हैं कि हमारा नेता अलग है कोई नेता लग नहीं है आज 45 प्रसेंट कंज्शीजी बीजेपी के उच्छे हैं जितने भी पोटेंचिल वाले नेता थे जो बीजेपी थी वो चुके हैं बारती कोंग्रेस पार टी असल में वह तो यह लोग सोचते रहेंगे कोई फरक नहीं पड़ता असी क्रोड लोग मुफ्त की रासन पर जिते हैं वारत में मुफ्तरासन देते हैं आला बारती जो है हां सरकारी डेट का लगवार में विध्यापनाय हुआ था कि असी क्रोड लोगों को मुफ्तरासन तो वह हैं जो सरकार की दया पर जीने वाड़े लोग हैं दस क्रोड लोग इसाई भी हैं जिनको मोत दिया है राव लाइक कुछ प्र विवस्ता में कहां आप जब आ विक्सित होते जाते हूं जब आपके जिएन में सिक्सया का सर बढ़ता जाता है एससी सिक्सया घरैंट करते हो जो आप कंई व्युचारों को खूल दे तब आप सथा से स्वाल करोगे तो अब इस उपसक प्र रोतेगी सत्ता को यह तो काम तो फिर काम वरने की जरूरत क्या भई अभी ज्यानुवापी आना है नोपी भी आएगा अभी हो गया है वह बहुत सारे मुगलों ने बहुत सारे मंदिर तोड़के मस्जिते बनाई थी अब जो इसार का फिरोजा मैल है उसमें आप जाके देखोगे वो सारा किसी मंदिर के अवसेसों से बना हुआ है वहाँ पर गणे सुने सब कुछ मिलेंगी तो इस हिसाब से फिरोजा मैल भी चिने गाए जाने तो तो अब ही तो जैसे रहां मोलो बीजेपी को वोट दो और बाकी असी क्रोडारी लाइन में लगते जाब आपने बात की विचारों की के एक विचार जब अब उत्थान पर होता है और चीज का समय आता है कॉंगर्स की जो समाजवाद्री या जो सोशलिस्ट पोलिटिक्स थी नारू के टाइम से चलते चलते तो इसमें असन्कतिया आ जाती है मुल उषंड़ सिर्टिय बढ़ती है और आहती है पर आता है जब याज आटरा भीन कज़ा जाता है कुछ कहलो धर्म का, किसी दर्शन का, वो उत्थान पर है, हिंदुस्तान में परंपरा रही, कॉंग्रेक के साथ-साथ भी 1950 से कुछ और दारा है रही है, चाहे जन संथा, चाहे जनता पार्टी थी, मिनिस्क्यूल प्रेजन्स थी, वो दिरे दिरेजी से कॉंग्रेस खतम होती गई, 67, 77, 89, फेज रहे, चोदा एक वोटर सेड है, इंडिन पॉलिटिक्स में, कि उसके बाद से बहुत सारी चीजें, जो पुराने प्रेयाई थे देखने के चशमा जो था, वो चेन हो गया है, आपने का जिकर करा बीच में, आम आदमी आदमी लफ्स का आपने बहुत इ फिर उन्हें आर्याणे मात बाहने शुरू करें, एक दो नेता जो थे वो गुसाए अपने पास, निर्मल सिंग जी होगे, जैसे नौर थरियाना से तवर साब होगे, जैसे ही, जो कहते हैं कि कॉंगर्स ही जो होते हैं पुराने, वो चुना भी में इंडग होते हैं, वर सा जैसे नाम तक नहीं था, कि रेयर उस वाली में आम वाली पार्टी में हो, आम वाली पार्टी में, और तितमर साब वापस अपने सिरसा में, जहां बीजेपी का अब होल्ड है, कांडा साब होगी है, मैडम हमाई का इस रिटाइड, दुगल मैडम, तो वो उनकी शरण में पीजेपी के वहाँ, चले गए हैं अपने घर में वापस, तो क्या लगता है, आम आद्मी पार्टी स्टार्ट रेस में पहले ही, भागन से पहले आउट हो गई है, डिस्कौलिफाई हो गई है, रियाने में, कोई और अटनेटिव आइडिया था इनके पास, यह पहले से ही जीरों पे थे यह, देखो, केजरीवाल जी की पार्टी का जो विचार पैदा हुआ था, वो अन्ना जार जी के अंदोलन के बाद हुआ, लेकिन किसी विचार को वो बड़ा कर पाते, यह अंगा बारूद खतम हो गया, दिवाली केजरीवाल जी, उड़े, आसमान में गए, पताक का फुटा और निच्चे गिरे, उड़ना था, उड़ भी है, अभी तो केजरीवाल जी किसी दिन ये बीज़ेपी वाड़े उनको जेड़ में ठोक देंगे, और सारा सिस्टम उनका खतम करते, नमबर उनीगा है, मेरे ख्याल से अब कोई कचे है, इसलिए आज कल वो किया, उन्होंने बीज़ेपी का तो कोई नुकसा नहीं निकिया, जहां जाकिया, कोंग्रस की सारी सीट मी खाई है, वोट मी खाई है, और यह चोबिस में ये कर लेंगे, जो इंडिया गठ बंदन बना रखा, यह तो नितिश कुमार ने खतम ही कर दिया, इंडिया गठ बि इन लोगों ने क्या थोड़े गंदे काम की है, ऐसा कोई पाप नहीं, जो कोंग्रेस ने ना किया हूँ, और ऐसा कोई पाप नहीं, जिसका अनुसरन बीज़ेपी ने ना किया हूँ, यह पापी है, कोंग्रेसी, यह मापापी है, दोनों का मकसद एकी है, किसी भी तरीके से सब्सक्राइब लोगों की कोई यहां भारत हिम छोट्ट्ट स्वार्थ को मरने जिने वाले लोग है देस्स मेलेइब कभी थापी नी आजवी नहीं और भी म highs सरह में भारत की हम वैक्तिक इंद्रित वैक्त का कभी यह सिखाया पढ़ाया निजाता की भारत रहारत के बारे में चोछना है छोटे चोटे उदिशteenों जो लाव तो आप देश की बात करते हो पर देश के लिए कुछ सूलिड करके दिखाओ न अच्छा लगता है अब मेरे पास एकार एसस के दोस्ता आगे उनका बेटा जरुशनी में गया है और जरुशनी में जहां पे वो गया है वहां पर प्रभास से लेजगा भी ने के कि उसकी मदद की जुरूद उसको थी तो मैंने मदद की कोई वाज आता है मदद करते हैं यह अर्याणी वी सबाव है पिर मैं उनको का कि आपने वैसे तो गल्द किया बेटे को जर्मनी बेच के बोला जी क्यों मैंने का मोदी जी भारत को जर्मनी से आके निकाल देंगे पर चले जाओ का है यूद का है यह नी सारा के लिए अस्ट्रेलिया यूएस से प्रीदाबाद सोनीपत अपका गुडगाओं अगर इसको कोई अर्याना मानता है तो अपनी गल्द फैमी में है यह तो अर्याना है यह नी कि रोग तक जिस सहर में मैं रहता हूं और जिस सेक ते से लुद्म और जिस अर्याना की बाध करते हैं वह अर्याना नहीं जिस बारत की सिरू épisode जब subscriptions है सिरूंट आप मैं कि यह क्यों है यह कूं करते हैं पार टाइम वेटर का काम करते हैं चेक्षियां करते हैं जो स्टफ है जो ठीक-ठाक से में ती लोग है वो देश चोड़के चले गए बचा को आपकर मेरे जिसा कि दूसरे का क्यों एक्जेंपल देवां तो क्या वह इस से इस देश आपको आपको नहीं लगता कि उम्मीद ही करण पर निजर नहीं आती कि चीजें बैटतर हो लगती है कि मैं निराशाववादी नहीं हूं मैं यथार्थ वादी हूं आच्छा मुझे कोई फरक निपड़ता देखो मैं सबसे आसान उपाई इस देश में बबबबन जाना रोसने सारे उसके पायां के भी आध लाओंगे रपी भी देंगे और कोई भी ठीक ठाक बोलो नहीं आदमी बबबब अच्छा बन सकता है वह आप भी बन सकता हूं आपना मैं इथारद वादी हूं निरसावादी नहीं हूं लेकिन एक पत्रकार का यह दाइते होता है निशान जी कि वो समय के पार देखे जहां ना पहुंचे रभी वहां पहुंचे कभी तो अपना काम है सच बोला देखो जीवन में अगर एक आदमी वीरा जाएगा तो भी मेरी आद्टि में हूं जो सरकार को छेता सके सचता के बारे में बता सके मेरी पढ़ाई के दोरन मुझे बताया गया मेरी सोच ऐसी है मैंने अपनी दादा से यहीं सीख खाyorum मैं अपने दादा की तरह रोंगा सारी उमर सो दीबाति है चोटे मोटे लोगो टिढ़ा ला ला तो एक तरह से अच्छा ही है इसमें पुरा ही क्या है देखो नहीं मैं यह नहीं कह रहा है कि विपक्षी नहीं होना चीए पर जिस टाइप का विपक्षी है इन्होंने पड़ी हालत खुद ऐसी कर रखी है यह इस लायक नहीं थे इनकी टाइप की जो पॉलिटिक्स है वो खतम होती है जनता नकार रही है इनको इनकी तो इनका बैसे जो एक्जिस्टन्स है यह आपने पपी महपापी की बात की जब तक रावन के सामने राम का उदेत तब होगा ना बढ़िए पहले यह वाले अटे है छोटे करेक्टर है अ एक अरश्ट्रवालत की वो है पिलर उपर गया पूरा इतना मजबूत सहतीर बढ़के एक पोल है तो दूसरा पोल यह तो किसी लाएगी नहीं है देखो क्या है भारत के लोगों की मांसिक्ता क्या है अच्छा आदमी चुनाओं में खड़ा होता है उसको लोग वोट नहीं देटे और नोड़ा इसलिए पार्टियां चुनाओं में बुरे वंक्ति को टिकट देती है उस दिन लोग अच्舞 yald को टिकेट देना सुरू कर देंगे उस दिन और यह ञीं करते है और वोट नहीं करते तो अच्छे आदमी राजनिती में आते ही नहीं अच्छे आदमी राजनिती में नहीं आएंगे और आप बुरे आदमी को अपने अपनी लगाम दे रहे हो तो फिर आपको सी करोड वाली लाइन में खड़ा होना पड़ेगा मूल चीज यह है कि लोग पार्टी ओड़के अच्छे वैक्तियों को वोट देना सुरू करेंगे ना उस दिन भारत में बदला हो आएगा और इसकी फिलाल कहीं दूर-दूर तक भी गुंजाए से बिल्कुल भी नहीं है कि टिकत सबसे बड़ी विचारे लोगों के भी कमी निम यह तो बड़ा एक सामाजी कर्दन का विसे है वो किसी अच्छा समझ के जब भी वोट देते है ना वो राज नितिमा के वैसा ही हो जाता है वैसे हो जाता है जैसे कि जरिवाल का नाम था कहां जाएं लोग कहां कि जो बुरे लोग है उन में से फुटा सा कम जो बुरा है उसको वोट दे उसको वोट दे एक अच्छे आप अच्छा परिवार राया निंगी त्यास मैं तौ देविललल का परिवार उसके एक दड़ा जेपी है जिसका अलिकाद जिकर गंबेकरा एक दूसरा देड़ा है पिछले साल अर्याने में राउल की देखा देखी जैसे राउल देश में कर रहे थे राउल गंदी तो उन्होंने अर्याने में निकाली कुछ लोग उनको एक सीट की पार्टी बताते हैं कुछ का देते हैं दो आ जाएंगी विदान समामन लेकिन वो बाते इतनी बड़ी- सकते हैं तीसरे के इंडेट वही है तो इनका जो डाउन फोल है जो पूरी फैमिली है बंसे देविलाल जी की तो क्या कारें रहे आपस में चोटाला साब जेल जाना और उसके बाज उनकी खटपट भी हुई आपस में पार्टी आ लगे लगोंगी तो इनने लोर इनका क्या अगे वाले चनाओ में तो क्या लेकि जाएंगे जनता के सामने निशान जीब मैं कोई जोची तो नहीं हूं और बाब बाड़ी वाती में जाकती बाब भी नहीं बने जापने तो लेकिन अर्याना की ग्राउंड रियल्टी यह है कि यह जो दुशन चोटाला ने जो पांत साल सरकार का मज़ा लिया है इस मज़े की वज़े से इनका जो कोर वोट बैंक है वो है जाट वोट आज के दिन यह सचाई है कि चोदरी देविलाल के परिवार से ही लोग कट गए हैं तो अगर दो जार चोबिस में इनके परिवार के एक सदस्य से भी विदान सबाब पोँचे हैं तो मैं बड़ी अचीवमेंट मानूंगा इसको अब बदाई दूंगा इनको इस बात की अगर आज आज भी आप देखोगे चार-पांस लोग इनकी परिवार के वहां के बिलकुल अलग अलग पार्टियों से लेकिन इन अलग बात मुझे लगता है कि जिन्दकी में एक बार दाव लगता है लगया अपना जुगार तो ठीक कर लिया उसने तो लेकिन जो उनका कोर वोट बैंक है वो देविलाल परिवार से उसको एक किसम की घ्रिणा का भाव दिखता है लोगों में तो इनका कुछ नहीं पटन सबसे पहले पंडित भगोध्याल जी है उनकी कोई राजनितिक विरास्त नहीं खड़ी पाई राव बिरंदर सिंग जी केवल अहिरवाल में सेमित रहेगे आज कल वो उनके लड़के जो है बहुत बड़ा फेक्टर नहीं है राजनिती में एक मलब फोड़ी सी जगह पे ग अधनपुर फिर ओम परकाष चोटाला जी एक सीठ है यह दर से जेजेपी की दस सीठ है यह 24 में इनका भी काम तमाम हो जाएगा उपेंदर सिंग उड़्डा जी रोग तक से बार सोनी पर जाके चुनाओ लड़े उड़त भी आरगे अच्छा वो कह रही थे विवारे तो उन्होंने एक बात कही के बाप बेटा फिर आ रहेंगे अगर रोग तक से लड़ा और सोनी पर से बुपेंदर जी लड़े तो यह गलती दुवारा करेंगे लोग सब चुनाओ लड़ने की अब मैं तो इसा रहे हैं और यह तो इसार का हूं लेकिन अब मैं रहता हूं कोई साल से जब इनको यह लगे इनका टाइम ठीक नहीं चाल रहा है यह रोग तक अड़े इनको किलो भी मैं रा देंगे यह अवसरवाद की राज निती है यह पहले रायन नहीं करते है इनको पर रादेंगे अब रायन है दिपंदर अब लोग कुछ भी कहते हूं कि गडबड कर दी है वो यह कहने की बात हैं देश मैं अभी तो लोग सबाके देखो फिर फिर पता लगेगा क्या बचा है क्या पतल यह कंडिनेटी डूडने मुस्किल हो जाएं दस भी मेरा आखरी सवाल सराप से यह होगा आपने जहां से हमने बाद शुरू करी थी जब सत्तर उडदल की परफॉमेंस की बात हमने स्टाइट की आपने का था कि जाती गड़ राजनिती है और जाती वेमनेस से का जो जहर है वो ऐसा गुला हुआ हुआ है पिछले तसक साल से त अब ज्याद है पहले भी था लिकिन पहुत जाधा हुआ है मतलब तो वह खाई पड़ती जा रही है तो यह जाट वर जात की जो राजनिती है इसका अंट हो सकता है को इसको पाड़ सकता है कोई पार्टी या यह अब तो ही लिए अब जुरुत नहीं है जात नम जात करने क आप तो जाट भी सृराम जी कर रहे हैं और दूसरे भी सिराम जी कर रहे है ने जो राम का नाम नहीं लेगा वह वह उसका सर्टिफिकेट ने मिलेगा जो शिर्राम नहीं बोलेगा वो कॉंग्रेसी तो आप बूत पर भी दिख जाएंगे लोग मुझे लगता है कि मोदी जी कहेंगे कि जो वोट देगा वो उस दिन पांस दिये भी जड़ाएगा अब देख लोग कितने दीजड़ रहते देखें आपने वो कैते ना सर वो था एक कूर्माश जेते हो कोड कर रहे दे कि भाई हम बीजेपी जड़ सकते हैं राम से कैसे लड़ेंगे राम से नहीं नहीं लड़ सकते हैं राम तो चैक आप बारतियों लोग तंदर में चुनाव तो बीजेपी वर्शी जड़ादर पार्टी है ना राम जी कहां से आगे इसमें राम जी तो बीचार वहीं थे लेकिन इतना लोग लगाए को बिलकुल और शायद यही आगे आने वाले जो जो नेता है जो नेता है वो आम लोगों का परतिनितों करता है तो मोदी जी भारत कि भारत के लोग भी वैसात है तो जब तक वह जीत रहें एकन्स भारत की जनता उनको चाहिए राम के नाम पर चाहे वह पुलमा की § कांगरेश का टाइम था कंगरेश का इनको देख लो क्या उसमें देखते रो मासे गुलवी डागर जी कह रहे हैं मजाक में सही बोला इस देश पर बहुत लोग आके राज करके चले गए यह देश का कुछ नहीं पिगड़ा है उड़ा की उड़ा है तो मुगल आ लिए अंग अजरो